नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Class 8 के Class 8 के Social Science यानी कि सामाजिक विज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम वेरी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस देखेंगे, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न देखेंगे और इस सारे के सारे क्वेश्चंस एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वीडियो को कंप्लीट देखना, वीडियो को लाइक करना, सभी दोस्तों में शेयर करना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने, टिस्को में स्टील का उत्पादन किस वर्ष शुरू हुआ? टिस्को में स्टील का उत्पादन किस वर्ष शुरू हुआ? आपको बता दूं 1912 ईस्वी में। 1912 ईस्वी में जो है टिस्को में स्टील का उत्पादन शुरू हुआ था। Tata iron and steel company limited अर्थात टिस्को के नाम से जाने जाने वाली यह भारत की एक प्रमुख इस्पात कंपनी है। इसकी स्थापना जो है 1907 में की गई थी। उन्नीस सौ सात, 1907 में की गई थी। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि टिस्को की स्थापना कब की गई थी, Tata iron and steel company limited की स्थापना कब हुई थी, तो आपको आंसर देना है 1907 ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है यहाँ पर H E C. Next question आपके सामने है, एच ई सी की स्थापना कब की गई? एच ई सी इसका जो फुल फॉर्म है हेवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। ठीक है, उन्नीस सौ अंठावन। नेक्स्ट आपके सामने, भारत में पहली सूती कपड़ा मिल अठारह सौ चौवन ईस्वी में किस जगह में स्थापित हुई थी? तो आपको याद रखना है मुंबई के अंदर। भारत में पहली सूती कपड़ा मिल अठारह सौ चौवन ईस्वी में किस जगह में स्थापित हुई थी? मुंबई के अंदर हुई थी, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पर कि सूरत बंदरगाह, सूरत बंदरगाह भारत के किस तट पर स्थित था? आपको बता दूं भारत के पश्चिमी तट पर गुजरात में स्थित सूरत बंदरगाह हिंद महासागर के रास्ते होने वाले व्यापार को सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्रों में से एक था। अगर आपको एग्जाम में पूछ दे कि सूरत बंदरगाह कहाँ स्थित है तो आपको याद रखना है गुजरात के अंदर। ठीक है, गुजरात। सूरत बंदरगाह भारत के किस तट पर स्थित था? तो आपको यहाँ पर आंसर देना है पश्चिमी तट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर, मसलिन, मसलिन मलमल क्या है? मसलिन क्या है? आपको बता दूं जामदानी बुनाई। ठीक है, जामदानी बुनाई याद रखिएगा। बीसवीं सदी के शुरुआत में जामदानी एक तरह का बारीक मलमल था जिस पर करघे में सजावटी चिन्ह बुने जाते हैं। इसका जो रंग है प्राय सफ़ेद और सलेटी होता है। ठीक है, सफ़ेद और सलेटी। आपको याद रखना है मसलिन क्या है? बारीक सूती कपड़ा। ठीक है, बारीक सूती कपड़ा याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अहमदाबाद को कहा जाता है। याद रखिएगा, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? अहमदाबाद को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर देखिए, सुनहरा रेशा, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, सुनहरा रेशा को किस नाम से जाना जाता है? सुनहरा रेशा किसे कहते हैं? पटसन को कहते हैं। पटसन, पटसन को बंगाल का सुनहरा रेशा कहा जाता है। यह एक रेशेदार फसल भी है। इसके रेशों से बोरे बनते हैं, तंबू बनते हैं, तिरपल, दरी, रस्सियाँ, ये सब जो है बनते हैं। कहवा को, कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? आपको बता दूं कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है ब्राजील है। ये आपको याद रखना है, ब्राजील। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, चावल किस प्रकार की कृषि का प्रमुख फसल है? चावल किस प्रकार की कृषि का प्रमुख फसल है? आपको याद रखना है जीवन निर्वाह, ठीक है, जीवन निर्वाह कृषि, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है आपके सामने कि चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है आपका चीन है, ठीक है। चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है, जबकि दूसरे स्थान पर भारत है। आपको याद रखना है भारत जो है दूसरे स्थान पर है, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पर कि विश्व में, विश्व में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? विश्व में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका, ये आपको याद रखना है। संयुक्त राज्य अमेरिका जो है विश्व में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। मक्का का मूल स्थान आपको याद रखना है, मक्का का मूल स्थान आपको एग्जाम में पूछ देता है, पूछ देगा कि मक्का का मूल स्थान, तो आपको याद रखना है मेक्सिको, ठीक है, मेक्सिको आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, रोटी की टोकरी किसे कहा जाता है? रोटी की टोकरी किसे कहा जाता है? प्रेयरी, प्रेयरी प्रदेश को जो है रोटी की टोकरी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। सफेद सोना किसे कहा जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, सफेद सोना, सफेद सोना जो है कपास को कहा जाता है, कपास। रेशे वाली फसल में कपास का स्थान सर्वप्रमुख है, याद रखिएगा, रेशे वाली फसल में कपास का स्थान सर्वप्रमुख है। आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछ देता है कि कपास का जन्मदाता किसे कहा जाता है? आपको बता दूं भारत, भारत को कपास का जन्मदाता कहा जाता है, याद रखिएगा, भारत को कपास का जन्मदाता कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर कि विश्व का कॉफी कटोरा किस देश को कहा जाता है? विश्व का कॉफी कटोरा किस देश को कहा जाता है? ब्राजील को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने यहाँ पर देखिएगा कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम कब पारित हुआ? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम कब पारित हुआ? एटीन, नाइनटीन एटी नाइन में, ये आपको याद रखना है, 1989 में। नेक्स्ट आपके सामने कि अस्पृश्यता उन्मूलन। अस्पृश्यता उन्मूलन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? आपको याद रखना है अनुच्छेद सत्रह में, ठीक है। किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद सत्रह में। नेक्स्ट है आपके सामने कि झारखंड की कुल आबादी का कितना प्रतिशत आदिवासी है? झारखंड की कुल आबादी का कितना प्रतिशत आदिवासी है? आपको याद रखना है छब्बीस प्रतिशत, ठीक है, छब्बीस प्रतिशत ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पर सच्चर समिति रिपोर्ट के आधार पर छः से लेकर चौदह साल के कितने प्रतिशत बच्चे कभी स्कूल नहीं गए? सच्चर समिति रिपोर्ट के आधार पर छः से लेकर चौदह साल के कितने प्रतिशत बच्चे कभी भी स्कूल नहीं गए? तो आपको याद रखना है पच्चीस प्रतिशत, ठीक है, पच्चीस प्रतिशत आपको याद रखना है। नेक्स्ट है सच्चर समिति का गठन किस वर्ष हुआ? एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सच्चर समिति का गठन किस वर्ष हुआ? दो हज़ार पाँच ईस्वी में हुआ था, ठीक है, दो हज़ार पाँच में हुआ था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है लास्ट क्वेश्चन है कि सच्चर समिति का रिपोर्ट किससे संबंधित है? देखिए सच्चर समिति का जो रिपोर्ट है मुस्लिम समुदाय से संबंधित है। मुस्लिम समुदाय से सच्चर समिति का गठन दो हज़ार पाँच में की गई थी। सच्चर समिति रिपोर्ट के आधार पर छः से लेकर चौदह साल के कितने बच्चे जो है कभी स्कूल नहीं गए हैं? तो आपको आंसर देना है पच्चीस प्रतिशत। सच्चर समिति का गठन किस वर्ष हुआ? दो हज़ार पाँच में। सच्चर समिति का रिपोर्ट किससे संबंधित है? मुस्लिम समुदाय से संबंधित है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, सभी दोस्तों में शेयर कीजिए और इस तरह के वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारी वीडियोस के लिंक मिलेगा, एक एक करके सभी को देखना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।